the average of 9 consecutive number is n if next two numbers are also included the new average will be क्या कह रहा है question में कि 9 consecutive number का जो average है वो है n अगर next 2 number 2 number और अगले अगर add कर लिया जाए तो new average क्या होगा वो हमसे question में पूछ रहा है एक concept समाज लेते हैं हम यहां पे कि अगर 2 consecutive number हैं for example 1 और 2 तो इसका average कितना होगा इसका average निकालने के लिए 1 plus 2 हम करेंगे और divide करने के किस से 2 से क्यों क्यों कि 2 observation है तो यहां क्या value आ जाएगी 1.5 मतलब इसका middle term आ जाएगा 1.5 इसी तरीके से अगर 3 number हो जाते है 1 2 और 3 एक 3 next consecutive number add हो जाता है तो average अब क्या हो जाएगा इस case में अब इस case में भी इन तीनों number को add करेंगे 1 plus 2 plus 3 divided by अब कितने number से divide करेंगे वो divide करेंगे 3 से तो यहां कितना हो जाएगा 3 1 4 5 6 6 by 2 that is 2 average कितने से बढ़ गया 0.2 से 0.5 से sorry फिक है इसी तरीके से एक number और add कर लेते है 1 2 3 और 4 फिक है अब इसका अगर average find out करते हैं तो कितना होगा 1 plus 2 plus 3 plus 4 और कितने से divide करेंगे 4 से divide करेंगे क्योंकि number of observation क् 4 है तो यहां क्या हो जाएगा 4 plus 3 7 8 9 और 1 10 10 by 4 कितना आ जाएगा यह हो जाएगा आपका 2.5 अब average कितने से बढ़ गया अब यह 2 से 2.5 हो गया एक number include करने से तो फिर कितने से बढ़ गया 0.5 से बढ़ गया it means एक consecutive number जब include होता है तो average कितने से बढ़ता है 0.5 से और ऐसे ही अगर 2 include करेंगे तो 0.5 plus 0.5 2 से average change हो जाएगा it means कितने से change होगा 1 से 0.5 और 0.5 कितने के बढ़ बढ़ जाएगा 1 it means option 4 average increase कर जाएगा किस से 1 से